हेलो दोस्तों, आप लोगों ने सिकंदर के बारे में तो सुना ही होगा। कहा जाता है कि सिकंदर विश्व विजय करने का ख्वाब अपने मन में लेकर एक विशाल सेना के साथ निकलता है और दुनिया भर के राजाओं को पराजित करता हुआ जब भारत की धरती पर कदम रखता है तो भारतीय सेनाओं की शौर्य और वीरता की गाथाएँ सुनकर उसकी सेनाएँ आगे बढ़ने से इनकार कर देती हैं। अंततः मजबूर होकर सिकंदर को वापस जाना पड़ता है और रास्ते में ही उसकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन कहा जाता है दोस्तों कि सिकंदर ने मरने से पहले अपने सेनापति सेलुकस से दो बातें कही थी। तो आइए जानते हैं वो दो बातें कौन सी थी। पहली बात, सिकंदर ने कहा था कि संसार का कोई भी व्यक्ति जितना धन चाहे मुझसे ले ले, लेकिन मुझे उतने समय के लिए जीवित रख सके जितने समय में मैं अपने माँ से मिल सकूँ। ठीक। और दूसरी बात, सिकंदर ने यह भी कहा था कि मेरी मौत के बाद मेरे दोनों हाथों को बाहर निकाल देना, ताकि दुनिया को यह संदेश मिल सके कि विश्व विजेता सिकंदर भी खाली हाथ वापस जा रहा है। हेलो दोस्तों, आप लोगों ने सिकंदर के बारे में तो सुना ही होगा। कहा जाता है कि सिकंदर।